जैसा कि जानते हैं mutual fund utility mutual fund investment के लिए सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है और यहाँ पर किसी थर्ड पार्टी का इंटरवीन नहीं होता है। डायरेक्ट म्यूचुअल फंड्स जितने एएमसी हैं, जितनी कंपनीज हैं वो और आपकी जो एमफी है इसको मिलकर इस प्लेटफॉर्म को चलाते हैं ताकि आपके लिए ये आसान इन्वेस्टमेंट हो। तो अगर आप Mutual Fund Utility में अपना कैन जनरेट किया हुआ है, आपने म्यूचुअल फंड से इन्वेस्टमेंट किया हुआ है या म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट आप कहीं से करते हैं और आपने कैन जनरेट नहीं किया है, तो मैं कहूँगा कि आप इस कैन को जनरेट कीजिए। जिस टाइप से पैन है उसी टाइप से कैन है, तो आप कैन जनरेट कीजिए। अगर आपने कहीं से भी म्यूचुअल फंड किया होगा तो सारे म्यूचुअल फंड्स आपके यहाँ पर दिखेंगे। तो चलिए आज का जो सब्जेक्ट है, अगर आपने म्यूचुअल फंड्स यूटिलिटी में आपका कैन जनरेट है और उसमें आपको बैंक चेंज करना है, मान लीजिए आपने ए बैंक से आपने कोई इन्वेस्टमेंट किया है और आपको बी बैंक से अब इन्वेस्टमेंट करना है, या बी आपका ए बैंक बंद हो गया, बी बैंक आपको स्टार्ट करना है, या दोनों बैंक रखने हैं या तीसरा बैंक भी ऐड करना है, तो आप कैसे करेंगे ऑनलाइन? कहीं भी जाने का जरूरत नहीं है। बहुत लोगों के कॉल्स आ रहे थे कि बैंक कैसे चेंज करें सर, तो बैंक चेंज हम ऑनलाइन कैसे करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। इससे पहले वाला वीडियो था मेरा डिस्ट्रीब्यूटर के लिए, ये आप सबके लिए है कि हम अपना ऑनलाइन बैंक चेंज कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स एक आप मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो अच्छे लगे तो अपने फ्रेंड्स में शेयर करना, लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए हम देर ना करते हुए चलते हैं, हम कैसे इसको ऑनलाइन चेंज करेंगे और ऑनलाइन ही हम देखकर आपको करके बताते हैं। सो फ्रेंड्स इसके लिए आपको चलना होगा Mutual Fund Utility की वेबसाइट पर और उस वेबसाइट का नाम है M F U online dot com. ठीक है, M F U online dot com पर जाइए, अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालिए। अगर आपने यूजर आईडी पासवर्ड नहीं बनाया है तो मैंने इससे किसी लिए ऑलरेडी वीडियो दिया हुआ है, आप वहां से जाकर बना सकते हैं। तो मैं आपको अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालता हूं और हम चलते हैं अपना मेन लॉगिन करने के बाद। तो अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालकर आप लॉगिन कर लीजिए। मैंने भी यहाँ पर लॉगिन कर लिया। अब यहाँ पर आप जब लॉगिन करेंगे तो पहला पासवर्ड डालेंगे, उसके बाद ऑथेंटिकेशन पासवर्ड आपको डालना होता है कि आप ही इसको कर रहे हैं, कोई और कर रहा है। तो इस तरह से आपके पास ये आपका पेज खुलकर, अ, सामने आ जाएगा कि आपकी पूरे आपने जो भी इन्वेस्टमेंट किया है यहाँ पर दिखेगा। मेरे इन्वेस्टमेंट दूसरे, अ, ज्वाइंट अकाउंट पे है, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं ये, ये रखा हुआ है केवल आप लोगों को दिखाने के लिए। तो आज का जो सब्जेक्ट था कि हम बैंक कैसे ऐड करें, तो बैंक अगर आपको ऐड करना है तो उसके लिए यहाँ पर जाना है अकाउंट वाले ऑप्शन पर। ठीक है, अकाउंट ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पर अकाउंट प्रोफाइल में जाना है। अकाउंट प्रोफाइल में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है बैंक डिटेल पर। बैंक डिटेल पर जाने के बाद आपकी जो बैंक्स की डिटेल्स है यहाँ पर सामने दिखेगा जो आपने पहले ऐड किया हुआ है। तो यहाँ पर आपको ऐड बैंक करना है। ऐड बैंक का ऑप्शन आ गया है।
अब यहाँ पर सिंपल आपको अपना बैंक डिटेल डाल देना है, जो भी आपका अकाउंट नंबर है अकाउंट नंबर डाल दीजिए। यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट, कौन सा अकाउंट है आपका, तो सेविंग अकाउंट तो सेविंग अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर एम आई सी आर नंबर डाल दीजिए, ये एम आई सी आर किसका है, देखिए एम आई सी आर नंबर यहाँ पर डाला तो सीधे आपका डिटेल्स बैंक का आ गया। अब अगर आपको डिफ़ॉल्ट करना है इसको, आप चाहते हैं कि जो पहले आपने बैंक जो डिफ़ॉल्ट किया था उसको ना रख के इसको डिफ़ॉल्ट बैंक रखना है। डिफ़ॉल्ट बैंक का मतलब ये होता है कि आगे जो भी ट्रांजेक्शन्स करेंगे, आप मान लीजिए कि रिडीम करना चाहते हैं तो ये पैसा इस बैंक में आएगा, तो इसको डिफ़ॉल्ट बैंक कहते हैं। अगर आपको डिफ़ॉल्ट इसको रखना है तो ये डिफ़ॉल्ट पे सेलेक्ट कर दीजिए, अन्यथा छोड़ दीजिए। और उसके बाद यहाँ पर जाएंगे, अब आपको डॉक्यूमेंट में आप क्या लगाना चाहते हैं, ठीक है ना, जो भी आप डॉक्यूमेंट में अटैच करना चाहते हैं यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए प्रूफ में। अब यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट है, यहाँ पर अगर आपके पास चेक है तो चेक पे नाम होना ज़रूरी है, अगर नाम नहीं है तो वो चेक काम नहीं करेगा। उस तरह से अगर चेक पे नाम नहीं लिखा हुआ है तो आपका बैंक का पासबुक लगा सकते हैं। तो पासबुक में फर्स्ट पेज और जो करंट अपडेटेड पेज है उसको एक साथ कॉपी आप फोटो खींच लीजिए एक पेज पर। उसी तरह से अगर ये नहीं है तो यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। बैंक स्टेटमेंट में ध्यान रखिए पूरा account number, M I C R, I F S C code match होना चाहिए उस पर। अगर नहीं है, कई बार बैंक में आप देखेंगे ना क्रॉस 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 लग के और फिर नंबर लिखा रहता है, तो वो नहीं चलेगा, पूरा अकाउंट नंबर उस पर होना चाहिए। फिर उसी तरह से चेक कॉपी या बैंक लेटर जो भी आपके पास है आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर डिविडेंड पे आउट इलेक्ट्रॉनिक ही रखिए, फिजिकल रखने की ज़रूरत नहीं है। फिजिकल से आपको चेक चेक आएगा और चेक जाएगा, तो ये सब नहीं करना, इलेक्ट्रॉनिक रहने दीजिए। उसी तरह से रिडेम्पशन पे आउट ये भी इलेक्ट्रॉनिक रखिए, ठीक है, कि जब भी आप रिडीम करेंगे तो इंस्टेंट आपके अकाउंट में आए। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब ये इंपॉर्टेंट, यहाँ पर सबसे ज़्यादा दिक्कत यहीं पर होती है, लोग अपना जो ऐड करते हैं लेकिन ये इसको छोड़ देते हैं, उसके चक्कर में उनका बैंक ऐड नहीं होता। तो यहाँ पर आपको क्या है, दो प्रूफ मांग रहा है, बैंक वन और बैंक टू, यानी प्रूफ वन और प्रूफ टू। तो प्रूफ वन और प्रूफ टू का मतलब पहला जो आपने अकाउंट खोला था जब कैन जनरेट किया था तो आपने कोई बैंक दिया होगा, उस बैंक का आपको कैंसिल चेक होना चाहिए या फिर पासबुक होनी चाहिए या फिर स्टेटमेंट होना चाहिए। एक तो उसकी कॉपी आप रख लीजिए, दूसरा जो अभी करंट वाला जो भी आप लगा रहे हैं उसकी कॉपी, ये दोनों यहाँ पर अटैच करना है, एक, एक करंट वाला और एक फ्यूचर जो आपने पहले किया था वो, ये दोनों को आपको अटैच करना है यहाँ से जाकर। और अटैच करने के बाद आप सिंपल देखिए, जब अटैच करेंगे तो ये याद रखिए इसमें जेपीईजी और यही जो फॉर्मेट होता है यही होना चाहिए, JPEG, PNG, BM, BMP जो फॉर्मेट होता है, यानी जो फोटो खींचते हैं फोटो वाले फॉर्मेट्स होने चाहिए, और उसके साइज 500 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। छोटा अगर मान लीजिए बड़ा साइज है तो उसको आप छोटा कर सकते हैं। छोटा करने का आप सिंपल आप अपने तरीके से छोटा कर सकते हैं।
अगर नहीं आए तो मुझे बता दीजिएगा, नीचे कमेंट में बता दूंगा कि कैसे आप छोटा करना कर सकते हैं वीडियोज़ को या फ़ोटो को। वो आप इसको अटैच कर दीजिए, यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन सेलेक्ट कर दीजिए और सबमिट कर दीजिए। सिंपल आपको यही करना है। ये सब चीज़ें अगर कंप्लीट है तो ये सबमिट हो जाएगा और आगे प्रोसेस हो जाएगा। ये जब तक सबमिट नहीं होगा जब तक आप इसमें दोनों अटैचमेंट नहीं करेंगे और इसके साइज 500 से नीचे नहीं होगा, दोनों के साइज मिलाकर 500 होना चाहिए। अगर ये 600 हो गया, 510 हो गया, 501 हो गया तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, ये एज इट इज़ पेंडिंग रहेगा। तो इस तरह से आप इसको सबमिट कर दीजिए। आज सबमिट करेंगे, दूसरे दिन आपका बैंक ऐड हो जाएगा। उसके बाद दोबारा आप अपना पेज वगैरह जो भी करना है आप कीजिए और आराम से पेमेंट कीजिए। तो बिल्कुल आसान है, छोटे से आपको एक मिनट में ये सारा काम हो जाएगा। तो आप करके देखिए, अगर कोई दिक्कत आती है तो नीचे आप कमेंट कीजिए। अगर आपको पर्सनल हेल्प चाहिए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं यूट्यूब पर। यूट्यूब पे मैंने ऑलरेडी आपके पास ऑप्शंस आता होगा, जब भी आप कोई वीडियो देखते होंगे तो वहाँ पर ज्वाइन का ऑप्शन आता है, ठीक है। जब ज्वाइन बटन पे आप क्लिक करेंगे तो मेरी टीम आपको पर्सनली सपोर्ट करेगी और आप पर्सनल हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि मैं सबका कॉल डे बाय डे में लेकर नहीं ले सकता, क्योंकि मेरे पास भी अपने बहुत सारे काम होते हैं।